इस्प्रिंग के दोलन आजिलेशन आप ए इस्प्रिंग सरल आवर्थ गती का सरलतम उधारन किसी इस्प्रिंग के एक सिरे से जुड़े एम द्रव्यमान के पिंड के दोलन होते हैं एक पिंड को किसी घर्शन रहित समतल प्रिष्ट पर रखते हैं यदि पिंड को जो के इस्प्रिंग यतांक वाले इस्प्रिंग से जुड़ा है उसकी साम्मे स्थती एक्स वरावर जीरो से किसी एक और थोड़ा खीच कर छोड़ दिया जाए तो वहाँ अपनी साम्मे स्थती के दोनों ओर इधर उधर गति कर रहा है जिस से चित्र दो में धन ए और रिण ए स्थतियां साम्मे स्थती के दाई ओर और बाई और अंकित हैं जो पिंड के अधिक्तम विस्थापन को दर्शाती हैं यदि पिंड को साम में स्थती से छोटी दूरी एक्स विस्थापित करते हैं, तो स्प्रिंग खीच जाता है, जिस से स्प्रिंग पर री स्टोरिंग बल, एफ बराबर माइनस के एक्स समीकरण एक लगता है, जो उसे साम में स्थती में लाने का प्रयास करता है, यहां के इस स्प्रिंग यह तांक है, बल, विस्थापन के बल एफ विस्थापन एक्स के समानुपाती है, इसलिए पिंड की गती सरल आवर्थ गती है, यदि पिंड ए त्वरण से चलता है, तो एफ बराबर मात्रा गुनित त्वरण समीकरन नंबर तो एक वह दो से, माइनस के इंटू एक्स बराबर म इंटू ए, संख्यात्मक रूप से, के एक्स बराबर म इंटू ए, या एक्स बटे ए बराबर म बटे के, समीकरन नंबर तीन, इसलिए पिंड का आवर्थ काल ती बराबर टूपाई वर्गमूल विस्थापान बटे त्वरन या टूपाई वर्गमूल एक्स बटे ए अब हम एक्स बटे एक आमान समीकरण 3 से रखेंगे तो इस तरह आपने देखा टी बराबर टूपाई वर्गमूल विस्थापन बटे त्वरन टी बराबर टूपाई वर्गमूल एक्स बटे ए था एक्स बटे एक आमान समीकरण 3 से रखें तो आपका हो जागर T equal to 2 pi वर्गमूल M बटे के इस तरह यदि कोई पिंड स्प्रिंग से 36 में जुड़ा हुआ है तो उसका आवर्त काल T बराबर 2 pi अंडरूड M बटे क्यों होगा इसलिए आवर्ती new बराबर एक बटे new बराबर अब T का मान रख दीजिए आप 2 pi अंडरूड M बटे के या new equal to 1 upon 2 pi अंडरूड K बटे M इस तरह ये इसके आवर्ती का व्यंजक हो जाएगा जहां के आपका इस्प्रिंग में तांक है M पिंड का द्रभ्यमान है और ये सरल आवर्द गती कर रहे कन की आवर्ती का मान हुआ कर दो आवर्ण का बटे का व्यंजक है